हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल basic Class में। और मैं मिश्रा टीचर एक बार फिर से आपके लिए जो है lesson 6 का जिसका नाम है बैजिक राशियों का गुणनखंड, इसका लेक्चर नंबर 2 लेकर आई हूँ। इसके पहले Video लेक्चर में हम लोगों ने पढ़ा था कि कैसे हम क्या करते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं कि क्या गुणनखंड करना है, और हमने जितने भी एग्जाम्पल दिए हुए सबको सॉल्व किया था। अब उसी पर आधारित हम क्या करेंगे, हमारे बुक में जो भी प्रॉब्लम दिया हुआ है यहाँ पर हम देखेंगे। यहाँ पे 10-12 प्रॉब्लम दिया हुआ है, उसे फटाफट एक एक प्रॉब्लम उठाएंगे और उसको सॉल्व करते जाएंगे। तो चलिए आज हम जो है पहला प्रॉब्लम लेते हैं। पहला प्रॉब्लम क्या दिया हुआ है, तो इसमें पहला प्रॉब्लम दिया हुआ है गुणनखंड ज्ञात कीजिए पहले प्रश्न का, x square, x square plus nine x plus eighteen, ठीक है। तो x square plus nine x plus eighteen, ये हमारे सामने हमारा प्रॉब्लम है। अब देखिए इन सभी में क्या दिया हुआ है, क्या कॉमन होना चाहिए। तो यहाँ पे हम देखेंगे 18 है और ये इसमें एक छिपा हुआ है और ये 18 है, तो हम 18 का क्या करेंगे, गुणनखंड करेंगे। धन 18 है तो प्लस 18 का ही करेंगे, तो तीन छः बारह छः अठारह, धन छः होगा और धन तीन होगा, छः तीन नौ होता है। यहाँ पे देखिए नौ, नौ को ध्यान में रख के ही हमें इसका गुणनखंड करना है। पहले और पहले पद और लास्ट पद, ये देखिए तीन पदों का क्या है, हमें गुणनखंड करना है। त्रय, त्रय, त्रैदिक बहुपद है, तो इन एक दो तीन पद है, धन के इधर का एक पद, इन दोनों धन के बीच का एक पद और ये एक पद। अब इन तीनों पद में हमें जब गुणनखंड लेना होता है तो पहले और आखिरी पद को ध्यान देते हैं, जब लेकिन जब उसे विखंडित करते हैं तो बीच वाला पद ध्यान में रखते हैं। तो हमें ऐसी संख्या लेनी है जिसका गुणा करने पर अट्ठारह जाए और जिसे जोड़ने पर नौ आ जाए, ठीक है, यही मैंने किया है। तो गुणा करने पर अट्ठारह आया, छतियाँ अट्ठारह, और जोड़ने पर छः तीन नौ आया, बस यही करना था हमें, तो मैंने किया। अब यहाँ पे हम इसको चलिए सॉल्व करते हैं। तो क्या दिया है, इसको नौ को हम किस तरीके से लिखते हैं, एक्स स्क्वायर प्लस छः एक्स और प्लस थ्री एक्स। तो छः एक्स और थ्री एक्स मिलेगा तो नाइन एक्स होगा, तो बस मैंने लिखा नाइन एक्स है, बस पैटर्न बदल दिया है, प्लस अट्ठारह, ठीक है फ्रेंड्स। तो इतना हो गया। अब हम आगे बढ़ते देखते हैं किसमें क्या कॉमन है। तो इसमें भी एक्स है, इसमें भी एक्स है, तो हम क्या करेंगे, एक्स को कॉमन ले लेते हैं, तो एक्स प्लस सिक्स हो गया, ठीक है। इसमें थ्री है और इसमें क्या है, इसमें भी थ्री छिपा हुआ है, अट्ठारह के पहाड़, थ्री के पहाड़ा में अट्ठारह आता है ना, तो यहाँ पे प्लस थ्री हम ले लेते हैं। तो बचा क्या है, एक्स प्लस तीन छः अट्ठारह, छः भाग देंगे तो छः बचेगा। तो यहाँ पे देखिए x plus six, x plus six, दो कॉमन। हमें सवाल हल करते समय ये बात ध्यान में रखनी है कि दो पद हमारा जो ब्रैकेट में आ रहा है वो कॉमन होना चाहिए। तो हमें दो पद कॉमन हो गए, तो यहाँ पे एक्स प्लस सिक्स को लिख लिया, कॉमन ले लिया, और बचा क्या, एक्स प्लस थ्री। देखिए फ्रेंड्स, अब देखिए हम अगर इसको पुनः गुणा करेंगे तो हमें यही पद, यही चीज़ें प्राप्त होगी। बस हमने इसको क्या किया, गुणनखंड कर दिया। मैं आपको विस्तार में समझा देती हूँ। देखिए यक्स का जब यक्स में गुणा करेंगे तो यक्स स्क्वायर हो जाएगा, फिर यक्स का जब थ्री में गुणा करेंगे तो प्लस थ्री यक्स हो जाएगा, फिर छः का जब यक्स में गुणा करेंगे तो छः यक्स हो जाएगा, और यक्स का जब छः का जब तीन में गुणा करेंगे तो छतियाँ अट्ठारह हो जाएगा, और छः यक्स और तीन यक्स जब जुड़ जाता है तो कितना हो जाता है, नौ यक्स प्लस अट्ठारह। मतलब ये जो हमने प्राप्त किया है उत्तर, ये हमारा इसी उत्तर में ये छिपा हुआ है, बस हमने इसको क्या किया, इसका विखंडन गुणनखंड कर दिया, बस यही इसी यही सब करना है हमें practice set 6.1 में। तो चलिए दूसरा प्रॉब्लम लेते हैं। दूसरा प्रॉब्लम क्या दिया हुआ है बुक में, यहाँ पर दिया है कि x square minus ten x plus nine. ठीक है फ्रेंड, तो यहाँ पे हमें ध्यान देना है कि वर्ग पद एक है और जो है स्वतंत्र पद जो स्थिर पद है वो नौ है, तो प्लस नौ है, तो प्लस नाइन का हमें ऐसा गुणनखंड करना है जिसमें नौ और दस दोनों आ जाए। तो नाइन और प्लस नाइन और माइनस नाइन और माइनस वन लेते हैं, तो माइनस वन और माइनस नाइन जुड़ के क्या हो जाएगा, माइनस टेन हो जाएगा, और नौ एक कम नौ होता है। तो ठीक है, चलिए हल करते हैं। X square minus nine x minus x plus nine. ठीक है फ्रेंड, तो हम अब इसमें देखते हैं कॉमन क्या लेने लायक है। तो कॉमन कॉमन लेते हैं, एक्स यहाँ पर है तो एक्स कॉमन ले लिया तो क्या बचा, एक्स कॉमन ले लिया तो एक्स माइनस कितना बचा, नाइन बचा, और यहाँ पे क्या कॉमन ले लिया, माइनस माइनस वन कॉमन ले लिया तो एक्स माइनस नाइन बचा। तो यहाँ वन इसलिए लिया कि इसमें कुछ भी कॉमन लेने लायक नहीं है, बस हमें माइनस कॉमन लेना था तो कोई संख्या लिख दिया, वन लिख दिया। तो यहाँ पे एक्स माइनस नाइन दोनों पद में है और एक्स माइनस वन इसमें है, तो ये हमारा इसका आंसर हो गया। कितना सिंपल और सरल है। इसी तरीके से हमारा सारा ये प्रैक्टिस सेट सॉल्व हो जाएगा। तो मैं सब एक एक प्रॉब्लम आपको सॉल्व करके दिखाती हूँ। आगे देखिए दूसरा है, तीसरा है, सॉरी तीसरा प्रश्न दिया हुआ है कि y square plus twenty four y plus one forty four. ठीक है, तो यहाँ पे हम देखेंगे वाई स्क्वायर, अब इसमें क्या है, वर्ग पद क्या है, एक सौ चौवालीस है स्थिर पद, इसका हम इस तरीके से करेंगे कि चौबीस आए गुणनखंड, तो बारह और बारह, बारह बारह, बारह धन बारह चौबीस होता है और बारह गुणे बारह एक सौ चौवालीस होता है। तो ठीक है, यहाँ भी पॉजिटिव रहेगा ये भी, तो इसको हम सॉल्व करेंगे तो वाई स्क्वायर प्लस बारह वाई प्लस बारह वाई प्लस वन फोर्टी फोर। ठीक है, अब इसमें कॉमन लेने वाला क्या है, वाई कॉमन ले लेंगे जब हम, तो बचेगा क्या, वाई प्लस ट्वेल्व, और इसमें क्या कॉमन ले लेंगे, प्लस बारह कॉमन ले लेंगे तो वाई प्लस ट्वेल्व बचा। ठीक है, आपको दिख रहा होगा आई होप. तो हम आगे बढ़ते हैं। तो इस दोनों पद में y प्लस बारह जो है कॉमन है, इसमें भी इसमें भी, तो y प्लस बारह और यहाँ पे y प्लस बारह, ये बचा y प्लस बारह। तो यही हमारा क्या हो जाएगा, इसका उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चौथा देखते हैं क्या, क्या दिया हुआ है। चौथा प्रॉब्लम में दिया हुआ है कि फाइव वाई का square plus five y minus ten है। ठीक है, तो इसमें देखिए वर्ग पद पाँच है और स्थिर पद कितना है, दस है। तो वर्ग पद पाँच है और स्थिर पद दस है, तो हम पहले क्या करेंगे, पूरे में देखिए पाँच, इसमें भी पाँच है, इसमें भी पाँच छिपा हुआ है, तो पाँच को कॉमन ले लेते हैं। तो हमें बचा क्या, y square plus y minus two. ठीक है, अब हमारा वर्ग पद एक हो गया और जो है स्थिर पद दो हो गया। तो अब हम एक और दो को ध्यान में रख के हल करेंगे और ये बीच में एक है, तो चलिए हम कैसे करते हैं, बहुत ही सरल है, कुछ भी इसमें थोड़ा सा दिमाग लगाना है आपको। तो यहाँ पे हम कैसे लिखेंगे इसको, आ, लिखने का हमारा पैटर्न हो जाएगा, पाँच वाई तो हमारा कॉमन हो गया, ठीक है, यहाँ पे लिखेंगे वाई स्क्वायर, ठीक है, प्लस टू वाई, फिर माइनस वाई, मतलब दो वाई में से एक वाई घटा देंगे तो एक ही वाई बचेगा, यही है हमारा। और फिर यहाँ पे लिख देंगे माइनस टू, जैसे का ये लिखा पड़ा है, मतलब यहाँ पे हमें दो का, यहाँ पे क्या हो गया, प्लस टू और माइनस वन, तो दो में से एक गया तो एक ही बचेगा और दो एक कम ए दो ही होता है। तो चलिए यहाँ पे लिख दिया पाँच। अब देखेंगे कॉमन क्या लेना है हमें, y ले लिया तो y प्लस टू बचा और यहाँ पे माइनस वन ले लिया तो y प्लस टू बचा, ठीक है। तो यहाँ पे फिर से पाँच ब्रैकेट में y प्लस टू और y माइनस वन, तो ये हमारा क्या हो गया, इसका आंसर हो गया। आपको दिख नहीं रहा था, इतने सारे स्टेप आप नहीं देख पाए, तो ध्यान से देख लीजिए एक बार हमने क्या किया है, इस तरीके से हमने इसको सॉल्व कर दिया है। आपको जहाँ नहीं समझ में आता है वीडियो पॉज करके आप उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो अब हम आते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम पे। पांचवा प्रश्न है, पांचवा प्रॉब्लम क्या दिया हुआ है, पांचवा दिया हुआ है कि five p square minus two p minus thirty five, इसका हमें क्या करना है, गुणनखंड की करना है। तो हम कैसे गुणनखंड करेंगे, अब यहाँ पे पैंतीस है, वर्ग पद एक है, तो पैंतीस का ऐसा हमें जो है गुणनखंड करना है कि जिसका मान दो भी आए और पैंतीस भी आए। तो क्या होता है, सात पचे पैंतीस होता है, तो माइनस सेवन प्लस फाइव, ठीक है। कैसे होगा, सात पचे पैंतीस होता है और सात में से पाँच गया तो दो होगा, ठीक है। तो लिख देते हैं हम इसको P square minus seven P plus five P. अब सात पी में से पाँच पी गया तो दो ही पी बचा, ये माइनस में रहेगा, ज़्यादा में से कम घटाएंगे, ज़्यादा वाला ही चिन्ह लगाएंगे तो यहाँ माइनस टू होगा और माइनस थर्टी फाइव, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं कॉमन क्या लेने लायक है, पी हमने कॉमन ले लिया तो पी माइनस सेवन हो गया और यहाँ पे प्लस सात कॉमन ले लिया तो पी माइनस सेवन हो गया। अब यहाँ इसमें भी पी माइनस सेवन, इसमें भी पी माइनस सेवन, तो हम क्या करेंगे, पी माइनस सेवन कॉमन ले लेंगे, बचा पी प्लस सेवन। यही हमारा क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। I hope आपको ये भी समझ में आ गया होगा। फटाफट सिंपल कितना है देखिए, मैं सब फटाफट सॉल्व कर रही हूँ। तो यहाँ पे लिखेंगे P square minus seven P, छठवां सवाल है ये, माइनस फोर्टी फोर, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए वर्ग पद में एक है और स्थिर पद में चौवालीस है, तो चौवालीस का हम ऐसा वर्ग करेंगे कि सात आ जाए। तो ग्यारह, ग्यारह में से चार गया सात होता है और ग्यारह चौका चौवालीस होता है, तो यहाँ पे प्लस चार हो जाएगा और माइनस ग्यारह हो जाएगा। ज़्यादा में से कम घटाएंगे तो माइनस चार में ग्यारह में से चार घटाएंगे तो माइनस सात बचेगा। तो चलिए हम लिख लेते हैं पी स्क्वायर माइनस ग्यारह पी और प्लस चार पी माइनस चौवालीस, ठीक है फ्रेंड। तो इसको इस तरीके से लिखते हैं, इसमें इसमें क्या कॉमन है, पी कॉमन है, तो पी ले लिया तो पी स्क्वायर में से एक पी गया तो बस पी बचा, पी माइनस ग्यारह हो गया। और इसमें क्या कॉमन है, चार है, चार ले लिया तो पी माइनस ग्यारह बचा, ठीक है। इसमें भी पी माइनस ग्यारह, इसमें भी पी माइनस ग्यारह, तो हम क्या करेंगे, पी माइनस ग्यारह फिर से कॉमन ले लेंगे, फिर बचा क्या, पी प्लस फोर। यही हमारा क्या हो गया, सिक्स प्रॉब्लम का आंसर हो गया, ठीक है। चलिए हम अगला सातवां लगा लेते हैं। बारह सवाल है, मैं आपको सब लगा कर दिखा देती हूँ, ठीक है। बारहवां सवाल दिया है M square minus twenty three जो है एम प्लस वन ट्वेंटी। अब यहाँ पे क्या है, एक सौ बीस है। अब हमें एक सौ बीस को इस तरीके से करना है कि तेईस आ जाए। कैसे आएगा, पंद्रह आठ कितना होता है, तेईस होता है, पंद्रह आठ तेईस और पंद्रह अठे पंद्रह पच्चीस सौ पच्चीस पच्चीस छक्का नब्बे, हाँ पंद्रह अठे एक सौ बीस होता है। तो माइनस ये भी माइनस ये भी। चलिए हम अब देखते हैं, माइनस पंद्रह माइनस आठ तो माइनस माइनस जुड़ जाएगा और साइन माइनस की रहेगी तो माइनस तेईस हो गया। अब हम क्या करेंगे, एम स्क्वायर माइनस पंद्रह एम फिर माइनस एट एम, फिर प्लस वन ट्वेंटी, ठीक है। इस तरीके से लिख लेंगे। तो इसमें भी m कॉमन ले लिया तो m माइनस फिफ्टीन बचा और इसमें माइनस एट कॉमन ले लिया तो m माइनस आठ पंद्रह एक सौ बीस होता है, ठीक है। तो m माइनस पंद्रह इधर कॉमन ले लिया और m माइनस एट इधर कॉमन ले लिया, यही हमारा उत्तर हो गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं आठवें प्रॉब्लम पर। आठवां प्रॉब्लम भी इसी तरह से है। इसमें दिया है एम स्क्वायर, बुक में क्या दिया हुआ है, m square minus twenty five m plus hundred, ठीक है। इसको सरल करेंगे। अब इसमें क्या है, वर्ग पद एक है और स्थिर पद सौ है, तो सौ को इस तरीके से करेंगे कि पच्चीस आ जाए, तो बीस पच्चीस सौ होता है और, और बीस धन पाँच पच्चीस होता है, तो माइनस बीस और माइनस पाँच, तो हमें क्या हो गया, बीस माइनस माइनस जुड़ जाएगा और कितना हो जाएगा, माइनस पच्चीस प्राप्त हो जाएगा। तो चलिए इसको भी लिख लेते हैं। तो एम स्क्वायर माइनस बीस एक्स माइनस पाँच एक्स प्लस सौ, बहुत सरल है ये भी। तो यहाँ पे सॉरी बीस एम और ये पाँच एम है, तो एम कॉमन ले लिया तो एम माइनस ट्वेंटी बचा और यहाँ पे माइनस पाँच कॉमन ले लिया तो कितना बचा, एम माइनस ट्वेंटी। तो एम माइनस ट्वेंटी कॉमन ले लिया तो एम माइनस फाइव हो गया, ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। आठवां सवाल, अभी चार सवाल और हैं तो हम उसको भी हल कर लेते हैं फटाफट। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पर। नाइन क्वेश्चन नंबर कितना है, मैं वीडियो को ज़्यादा बड़ा नहीं करना चाहती हूँ, लेकिन फिर भी आपको सारा सवाल बता देती हूँ। नाइन प्रश्न है three x square plus fourteen x. आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए, तभी आपको सब समझ में आएगा। तो यहाँ पे देखिए क्या दिया हुआ है। अब यहाँ पे देखिए थोड़ा सा तीन पच्चे पंद्रह होता है, पंद्रह तिया पैंतालीस होता है, पंद्रह तिया तीन गुणे पंद्रह बराबर कितना होगा, तीन गुणे पंद्रह बराबर पैंतालीस हो जाएगा। अब यहाँ पे पैंतालीस का हमें क्या करना है, गुणनखंड करना है ऐसे कि चौदह आ जाए, तो नौ पच्चे पैंतालीस और नौ पाँच चौदह होता है, प्लस नाइन और प्लस पाँच, ठीक है, नौ पच्चे पैंतालीस। तो यहाँ पे हम सरल करेंगे तो three x square plus nine x plus five x plus fifteen, ठीक है, इतना समझ में आया आपको। आगे बढ़ते हैं, थ्री एक्स इसमें कॉमन ले लेंगे तो बचेगा क्या, एक्स प्लस थ्री, और इसमें क्या करेंगे, प्लस फाइव कॉमन लेंगे तो एक्स प्लस तीन पच्चीस पाँच तीन पंद्रह, यहाँ पे भी एक्स प्लस थ्री, तो एक्स प्लस थ्री हमने ले लिया तो बचा क्या थ्री एक्स प्लस फाइव, यहाँ पे थ्री एक्स प्लस फाइव, यही हमारा इसका क्या हो गया, उत्तर हो गया। चलिए दसवें प्रॉब्लम पे आते हैं। दसवां प्रॉब्लम दिया है टू एक्स स्क्वायर, क्या दिया है two x square plus x minus forty five, ठीक है। इसमें भी हमें ध्यान देना है कि अब ये पद और ये दो है, अब तक तो एक आता था, यहाँ पे तीन आ गया, तो हम उससे क्या कहें, इसका इससे गुणा कर देंगे, यहाँ पे दो आ गया तो क्या करेंगे, इसमें भी गुणा करना पड़ेगा हमें, तो माइनस है तो दो गुणे माइनस पैंतालीस करेंगे तो कितना आएगा, माइनस नब्बे आएगा। तो हमें इस तरीके से विभाजित करना है कि जिसका मान हमें कितना प्राप्त हो, एक ही प्राप्त हो। तो दस और नौ, दस नवा नब्बे और दस में से नौ गया तो कितना बचा, एक बचेगा। तो ठीक है, इस तरीके से तो nine x square plus ten x minus फिर से nine x minus forty five, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पे क्या है, सॉरी टू एक्स स्क्वायर है ये, तो यहाँ पे क्या कॉमन लेने लायक है, टू एक्स कॉमन ले लिया तो बचा एक्स प्लस पाँच, और यहाँ पे क्या नौ पच्चीस पैंतालीस, नाइन एक्स कॉमन ले लिया तो एक्स प्लस पाँच यहाँ पे भी बचा, तो फिर से एक्स प्लस पाँच एक्स प्लस पाँच कॉमन ले लिया तो बचा टू एक्स माइनस नाइन। यही हो गया हमारा इसका उत्तर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर इलेवन, इलेवन क्या है, ट्वेंटी, यहाँ पे बुक है, यहाँ दिया है twenty x square minus twenty six x plus eight, ठीक है। तो इसमें भी देखते हैं ये क्या बीस है और ये आठ है, तो इसमें भी हमें क्या करना होगा, बीस गुणे आठ करेंगे तो दो नवा दो अठे सोलह, एक सौ साठ आएगा। ये पॉजिटिव है तो इसका हमें ऐसा करना है कि छब्बीस आए, तो क्या हो जाएगा <clears throat> माइनस सोलह और माइनस टेन, सोलह दहा में एक सौ साठ होता है और माइनस सोलह माइनस टेन करेंगे तो माइनस ट्वेंटी सिक्स आएगा, यहाँ पे माइनस ट्वेंटी सिक्स है, ठीक है। तो हम आगे बढ़ते हैं, twenty x square minus sixteen x minus ten x plus eight, हमने देखिए उल्टा लिख दिया है, हमें लिखना है <clears throat> किस तरीके से। अब हम, हाँ ठीक है सही है। अब इसमें देखिए चार पच्चीस बीस, चार चौका सोलह, और इसमें क्या कॉमन लेना है तो फोर एक्स कॉमन ले लिया तो फाइव एक्स माइनस चार हो गया, और इसमें क्या कॉमन लेंगे, माइनस टू कॉमन लेंगे तो दो पच्चीस दस और माइनस पाँच एक्स माइनस फोर, ठीक है, कि दो चौका आठ होता है। तो यहाँ पे हमारा ये भी फोर, ये भी सेम है, तो फाइव एक्स माइनस फोर और बचा क्या फोर एक्स माइनस टू, यही हमारा क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए हम आते हैं इस लेसन के लास्ट प्रॉब्लम तक पर, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, जो कि क्या है, forty four x square minus minus x minus three. ये मैं होमवर्क देने वाली थी लेकिन ये थोड़ा सा अलग दिख रहा है, इसलिए मैं इसको भी सॉल्व कर देती हूँ। तो यहाँ पे क्या हो गया, हमें क्या ध्यान देना है, फोर्टी फोर और माइनस थ्री वर्ग पद, तो forty four multiply by minus three तो कितना हो जाएगा, तो एक सौ बत्तीस हो जाएगा, माइनस एक सौ बत्तीस, चार तीन चौका बारह दो और तीन चौका बारह एक तेरह, हाँ मैं सही हूँ। अब इसको क्या करेंगे हम, इसका जब विखंडन करेंगे तो बारह और ग्यारह, क्योंकि हमें एक भी लाना है, यहाँ पे वन एक्स है तो बारह बारह धाम में एक सौ बीस और बारह ग्राम एक सौ बत्तीस, सही है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे माइनस बारह और प्लस ग्यारह, तो बारह में से ग्यारह गया तो एक एक्स बचेगा हमारा, ये भी हो रहा है, तो हम लिख देंगे forty four x square minus बारह x minus plus eleven x minus three, ठीक है। अब इसमें क्या कॉमन ले सकते हैं, इसमें बारह एक्स कॉमन ले बारह, हाँ बारह एक्स कॉमन ले सकते हैं, नहीं बारह एक्स नहीं फोर एक्स, सॉरी बारह एक्स नहीं फोर एक्स कॉमन लेंगे तो ग्यारह एक्स माइनस तीन हो जाएगा, ठीक है। फोर एक्स कॉमन लेंगे तो ग्यारह, और यहाँ पे क्या लेंगे, यहाँ पे प्लस वन लेंगे, तो यहाँ पे प्लस वन ले लिया तो ग्यारह एक्स माइनस थ्री, तो ये और ये पद समान है तो इसको भी कॉमन ले लेते हैं, ग्यारह एक्स माइनस थ्री और ये क्या आ गया फोर एक्स प्लस वन, तो ये हमारा क्या हो गया इस प्रॉब्लम का उत्तर हो गया। तो इस तरीके से हमने practice set 6.1 का पूरा प्रॉब्लम जो बारह थे बारहों को हल कर लिया है। तो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे A cube plus B cube का गुणनखंड कैसे करते हैं, मतलब factors of A cube plus B cube. तब तक के लिए फ्रेंड्स बाय।